Hello everyone, welcome to rpscstudyhub. RAS mains question answer की सीरीज चल रही है। सीरीज़ 93 तक हम डिस्कस कर चुके हैं। अभी हमारी सीरीज़ में साइंस, साइंस टेक्नोलॉजी के क्वेश्चन चल रहे हैं। उसी सीरीज़ में आगे बढ़ते हुए हम आज सीरीज़ 94 के बारे में बात करेंगे, जिसमें हम साइंस एंड टेक्नोलॉजी के 15 वर्ड्स यानी 2 मार्कर प्रश्नों के बारे में डिस्कस करेंगे। तो आइए स्टार्ट करते हैं आज की सीरीज़ को। पहला प्रश्न है augmented reality. Augmented reality augmented reality वास्तविक भौतिक दुनिया का एक उन्नत संस्करण है जिसे डिजिटल दृश्य तत्वों, ध्वनि या अन्य संवेदी उत्तेजनाओं के माध्यम से प्राप्त करते हैं। इसमें वास्तविक वातावरण से उन्नत तथा उससे मेल खाता हुआ आभासी वातावरण तैयार किया जाता है, जैसे उदाहरण पोकेमोन गो गेम या स्नैपचैट फिल्टर। ऑगमेंटेड रियलिटी क्या होती है? काफ़ी इंपॉर्टेंट प्रश्न है। ऑगमेंटेड रियलिटी वास्तविक भौतिक दुनिया का एक उन्नत संस्करण होता है, यानी जो रियल फिजिकल दुनिया होती है उसके तहत जिसमें डिजिटल दृश्य, जितने भी डिजिटल जो दृश्य होंगे उनको तत्वों, ध्वनि या अन्य संवेदी उत्तेजनाओं के माध्यम से प्राप्त किया जाता है। इसमें वास्तविक वातावरण से उन्नत तथा उसे मेल खाता हुआ आभासी वातावरण, यानी ऐसा वातावरण तैयार किया जाता है वर्चुअल, ऐसा वर्चुअल एनवायरनमेंट तैयार किया जाता है जो लगभग रियल जो हमारा वातावरण है उससे उन्नत हो या फिर उसके जैसा मेल खाता हुआ वातावरण हो, एकदम रियल जैसा लगेगा। जैसे कि पोकेमॉन गे, गो गेम में देखेंगे अपन, स्नैपचैट कोई फिल्टर देखेंगे तो वो फिल्टर ऐसे लगेंगे कि हाँ रियल में जो फिल्टर्स होते हैं उनसे काफ़ी मेल खाते हुए प्रतीत होते हैं हमें। इसी तरह डेंड्रीमर्स, डेंड्रीमर्स क्या है? डेंड्रीमर्स नैनो टेक्नोलॉजी का एक पार्ट है। डेंड्रीमर्स नैनो पदार्थ से बने गोलाकार बहुलीकृत अणु होते हैं। ये गोलाकार बहुलीकृत अणु होते हैं जो विभिन्न शाखाओं में विभाजित होते हैं। इनका उपयोग शरीर में दवाओं की इच्छित आपूर्ति तथा पर्यावरण प्रदूषण को कम करने में किया जाता है। ऐसे इस तरह से आप डायग्राम भी बना सकते हैं कि नैनो पदार्थ से बने हुए गोलाकार बहुल, बहुलीकृत अणु होते हैं जो विभिन्न शाखाओं में विभाजित होते हैं। इनका उपयोग शरीर में दवाओं की इच्छित आपूर्ति, शरीर के किसी पार्ट तक इच्छित आपूर्ति और पर्यावरण प्रदूषण को कम करने के लिए इनका प्रयोग किया जाता है। नेक्स्ट है हमारा हेलिना। हेलिना क्या है? नाग मिसाइलों का हेलीकॉप्टर में प्रयोग किया जाने वाला संस्करण है। नाग मिसाइलों का ऐसा संस्करण है जो हेलीकॉप्टर के रूप में प्रयोग किया जाएगा। ध्रुव हेलीकॉप्टर के लड़ाकू संस्करण रुद्र पर लगाया गया है। इसको ध्रुव हेलीकॉप्टर के लड़ाकू संस्करण कौन सा है? रुद्र। उसमें हेलिना मिसाइल, मिसाइलों को तैनात किया गया है। इससे इसे ध्रुवास्त्र भी कहा गया है। इसका दूसरा नाम क्या है? ध्रुवास्त्र। नाग एक एंटी टैंक गाइडेड मिसाइल है। नाग सभी को पता है कि एक एंटी टैंक गाइडेड मिसाइल है और नाग मिसाइलों का ही हेलीकॉप्टर में प्रयोग किया जाने वाला संस्करण क्या है? हेलिना।
ओके, अब हम चलते हैं नेक्स्ट। नेक्स्ट हमारा प्रश्न है, आमाशय में एच सी एल के कार्य बताने हैं आपको। Explain the functions of H C L in the stomach. आमाशय में एच सी एल के कार्य आपको बताने हैं। आमाशय में एच सी एल जठर रस के साथ स्रावित होता है। आमाशय में एच सी एल जठर रस के साथ स्रावित होता है। यह भोजन को अम्लीय बनाता है, ठीक है। निष्क्रिय पेप्सिनोजन को सक्रिय पेप्सिनोजन में बदलता है। जो पैसिव पेप्सिनोजन है उसको एक्टिव पेप्सिन में बदलता है। पेप्सिनोजन को किसमें बदलता है? पेप्सिन में, जो कि कैसा होता है? एक्टिव। भोजन के साथ आने वाले हानिकारक जीवाणुओं को नष्ट भी करता है। भोजन के साथ कोई भी टॉक्सिक जीवाणु आ गए मान लो, तो उनको भी नष्ट करने का कार्य एच सी एल करता है। और भी आप एच सी एल के कार्य यहाँ पर ऐड कर सकते हैं। जठर रस के साथ ये स्रावित होता है आमाशय में, ये भी यहाँ पर बताना रहेगा आपको। नेक्स्ट प्रश्न है हमारा, तुलसी का वानस्पतिक नाम व इसके औषधीय उपयोग बताइए। तुलसी का वानस्पतिक नाम और इसके औषधीय उपयोग। Tell the botanical name of the tulsi and medical uses. Tulsi का वानस्पतिक नाम क्या है? ओसिमस प्रजाति। ओसिमस प्रजाति, ये आपको ध्यान रखना है। ओसिमस प्रजाति तुलसी का वानस्पतिक नाम है। अब इसका औषधीय उपयोग देखें तो क्या क्या है। कैंसर रोग के उपचार में उपयोगी होता है ये तुलसी। क्या होता है? कैंसर रोग के उपचार में उपयोगी। मलेरिया हो गया, कोई कफ हो गई, खांसी हो गई, उल्टी हो गई, स्नायु हो गई, गठिया हो गई, रक्त में कोलेस्ट्रॉल का बढ़ना आदि में लाभदायक होता है। अगर इसका काढ़ा बनाकर भी पिया जाए नियमित रूप से तो रोग प्रतिरोधक क्षमता भी बढ़ती है। काफ़ी ज़्यादा रोगों में ये लाभकारी होता है तुलसी का सेवन। हृदय रोग में भी लाभदायक होता है। हृदय रोग में लाभदायक हो गया, इसके अलावा पुरानी कोई खांसी हो गई, कफ हो गई, उसमें भी ये काफ़ी काम करती है। तो सभी प्रकार के रोगों में ये काफ़ी लाभकारी होती है, हृदय रोग में भी लाभदायक होती है। नेक्स्ट प्रश्न देखिए, पित्त रस को आभासी पाचक रस क्यों कहा जाता है, समझाइए। पित्त रस को आभासी पाचक रस क्यों कहा जाता है, इसका क्वेश्चन का उत्तर देना है। क्यों पित्तरस में कोई भी पाचक एंजाइम नहीं होता है, यह केवल वसा का पायसीकरण करता है ताकि एंजाइम पायसीकृत वसा पर तेजी से कार्य कर सके, इसलिए इसे आभासी पाचक रस भी कहा जाता है। पित्तरस में कोई भी पाचक एंजाइम नहीं होता और ये केवल क्या करता है, वसा का पायसीकरण करता है ताकि एंजाइम क्या हो, पायसीकृत वसा पर तेजी से कार्य करे करे, इसलिए इसे आभासी पाचक रस भी कहा जाता है। तांबे पर हरे रंग की परत क्यों बनती है, स्पष्ट कीजिए। तांबे पर हरे रंग की परत, तांबे के हवा में संपर्क में आने पर हरे रंग की परत कॉपर हाइड्रोक्साइड और कॉपर कार्बोनेट के बढ़ने के कारण होती है। तांबे में हरे रंग की परत किसके कारण बनती है? कॉपर हाइड्रोक्साइड बनता है और कॉपर कार्बोनेट दोनों बनते हैं, इसके कारण होती है। जैसे हम फॉर्मूला देखें, ये हमारा कॉपर हो गया, ये जल से संपर्क में आएगा, सी ओ टू से आ गया और ऑक्सीजन तीनों से संपर्क में आएगा तो क्या बन गया, ये हमारा कॉपर हाइड्रोक्साइड बन गया और कॉपर कार्बोनेट बन गया। तो ये सूत्र भी आप जरूर एग्जाम में लिख कर आइए।
फिर नेक्स्ट है, कंप्यूटर तंत्र में मॉडम का क्या कार्य होता है, समझाइए। मॉडम क्या होता है हमारा? एनालॉग सिग्नल्स को डिजिटल में और डिजिटल सिग्नल्स को एनालॉग में रूपांतरित करता है। यानी मॉड्यूलेशन और डीमॉड्यूलेशन दोनों प्रोसेस होती है। मॉड्यूलेशन एनालॉग टू डिजिटल और डिजिटल सिग्नल्स को एनालॉग में डीमॉड्यूलेशन, ताकि सिग्नल्स को तारों के माध्यम से एक कंप्यूटर से दूसरे कंप्यूटर में भेजा जा सके। और यही प्रक्रिया क्या कहलाती है? मॉडम कहलाती है, मतलब मॉडम की प्रक्रिया कहलाती है, मॉडम के कार्य कहलाते हैं। फिर है एक्सपोनेंट के कार्य बताइए। एक्सपोनेंट के कार्य बताने हैं। Explain the work of the exponent. Exponent क्या है? एक्सपोनेंट एक्सरे ध्रुवण मापी उपग्रह है। ये क्या है? एक एक्सरे ध्रुवण मापी उपग्रह है। खगोलीय एक्सरे स्रोतों की गतिशीलता का अध्ययन करता है। क्या करेगा एक्सपोनेंट? एक्सरे ध्रुवण मापी उपग्रह जो खगोलीय एक्सरे स्रोतों की गतिशीलता का अध्ययन करेगा। एक्सरे का ध्रुवीकरण का मापन भी करेगा। साथ ही एक्सरे का ध्रुवीकरण होता है उसका मापन भी ये करेगा। एक्सपोसेट, सॉरी एक्सपोसेट है, एक्सपोनेंट नहीं, एक्सपोसेट, एक्सपोसेट, एक्सपोसेट के कार्य आपको बताने हैं। नेक्स्ट प्रश्न है, अनिषेचक जनन को परिभाषित कीजिए। जब पौधे में बिना निषेचन के ही अंडाशय सीधा फल में परिवर्तित हो जाता है तो उसे हम क्या बोलते हैं? अनिषेचक। अनिषेचक जनन क्या हो गया? जब पौधा बिना निषेचन के क्या करता है? अंडाशय से ही सीधा फल बना लेता है। अंडाशय से डायरेक्ट फल का बनना क्या कहलाता है? अनिषेचक जनन। जैसे कि केला, अंगूर, इनमें हमें देखने को मिलता है। केला, अंगूर, ये सब क्या होते हैं? अनिषेचक जनन होते हैं। ओके, तो आज के प्रश्न इतने ही। नेक्स्ट सीरीज में हम 50 वर्ड्स के प्रश्नों को लेकर आएंगे। So thank you for watching this video. Bye.